नमश्कार में अप्रिया आजो 13 जन्वरी चलि जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को इंडियन कोस्ट गार्ड ने नाविक जनरल ड्यूटी समेट कई पदों के लिए आवेधर्ण इंडियन कोस्ट गार्ड ने नाविक जन्रल दूटी, नाविक डिमेस्टिक ब्रांश डीबी यांत्रिक के लिए कुल मिलाकर 358 पदों के लिए आवेदना मंतृत किये हैं इन पदों के लिए सक्षनिक योगिता की बात करें तो 10 प्लस 2 फिजिक्स या गनित के साथ या 10 पास या 10 पास और इंजिनिरिंग में डिपलोमा आदी की योगिता रखने वाले मिद्वार इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं इच्छुक और योगि मिद्वार www.joinindiancoast guard.gov.in पर जाकर 21 जनवरी से पहले आवेदन भर सकते हैं अररिया वासियो ने किया भारत चीन बॉर्डर पर तैनात लेटिनिन खुश्पु जैन का स्वागत फार्बस गंज शहर में लेटिनिन खुश्पु जैन के आगमन पर बीति दिनों अभिनेंदन समारों का आयोजन क किया गया था आयोजित इस कारिक्रम में मुक्य अधिती के रूप में अररिया सांसत, प्रदीप सिंग और फार्बस गंज विधायक विद्यासाग केसरी उर्फ मंचन केसरी उपस्थित हुए कारिक्रम में लेटिनिन खुश्पु जैन को सांसत विधनिस अंस्था द्वार लचीन बॉर्डर परदेश की सेवा कर रही है कोरोना वाक्सीन की पहली खेप पहुची पटना देश भर में कोरोना वाक्सीन की पहली खेप भेजने की तैयारी शुरू की गई थी इस इक्रब में बिहार को भी बीते दिन बड़ी स्वागात मिली है कोरोना की इस लड़ाई को जीतने के लिए वाक्सीन की पहली खेब कॉलकता के रीजनल सेंटर होते वे बिहार पहुँच गई है आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे वाक्सीन की पहली खेब स्पाइस जेट विमान से राजधानी पटना पहुची है जो की सीधे पूने सेसीरम इंस्टिटूट से वाक्सीन को ले कर पटना पहुच चुकी है जानकारों की माने तो कुल मिला कर साढ़े पांच लाख वाक्सीन को पटना पहुचाए गया है जिसको सीधा NMCS सेंटर में स्टोर किया गया है मकर सक्रांती से पहले बिहार की कई विभागों में निकाली गई रिक्तियां इस बार बिहार में नौकरियों की बहार आने वाली है चुनाव के दौरान सभी राजुनितिक दलों ने अपने चुनावी वादे में नौकरी मोया करवाने के काफी दावे किये थे जिसके बाद अब सभी वादों को धरातल पे उतारने का समय आ गया है इसी क्रम में स्वास्ति वभाग की तरफ से बंपर वेकेंसी निकाली गई है समविदा पर नौकरी के च्छो कुमेदवार युवा अकाउंटेट पदों के लिए अपलाई कर सकते हैं नाश्रल हेल्थ मिशन में निकाली गई इस भरती के लिए नियुन्तम योगिता कॉमर्स स्ट्रीम से ग्राजवेशन है राजस्वास्त समीती बिहार की तरफ से जारी विग्यपती में कहा गया है कि नाश्रल हेल्थ मिशन कारिकरेम के लिए कुल 84 पदों पर अकाउंटेंट की जरूरत है जिसके लिए आधिकारिक वेबसाइट स्टेट हिल्थ सोसाइटी बिहार.org पर जाकर आवे दन भर सकते हैं बिहार में जल्द ही होगी ठंड की दस तक बिहार में मौसम एक बार फिर से करवट लेने वाली है जिस समय लोग कडाके की ठंड की उमीद लगाए रहते हैं उस समय पूस के महीने में फागुन वाली गर्मी देखने को मिल रही है दसंबर में ठंड से ठिटूरे लोग अचानक जनवरी के शुरुआत में ही कंबल और स्वेटर को छोड़ चुके हैं बिहार में भी जल्द ही ठंड का असर देखने को हाला की मिलने वाला है बिहार से सटे जगों पर पिछले 24 घंटे में नियूंतमता पान में गिरावर देखी जा रही है वह पश्री में विचोब का भी एक से दो दिनों में बिहार आने की संभाव ना जताई जा रही है जिसके बाद ठंड का प्रभाव तेज होगा बिहार रेजिमेंट के शहीदों को गंतंतर दिवस समारों में किया जाएगा चीनी सेना के इसाथ देश के लिए शहादत दी है बिहार बटालियन के करनल अभी संतोष बाबू सहित कम से कम पाच जवानों को देश के लिए जान गवाने के लिए बीरता पदक दे कर सरकार उनके बलेदान को सम्मानित करने वाली है मीडिया रिपोर्ट के अनुसार चीनी सेनिकों से ज़ड़प के दौरान शहीद हुए कम से कम पाच जवानों को इस बार गंतन तुर्दिबस समारों में सम्मानित किया जाएगा बिहार में मार्च तक लिया जाएगा नियोजित सिक्षकों के तबादले का आवेदन प्रदेश के माधेमिक, उचमाधेमिक और प्राथमिक स्कूलों में कारेरत उन्महिला एवं दिव्यांग सिक्षकों के अंतरजिला और नियोजन इकाई तबादले के आवेदन की समय सीमा बढ़ा दी गई है सिक्षा विभाग के प्रधान सच्चिव की अध्यक्षता में उचिस्तर ये समीती की बैठक हुई बैठक में तबादला आवेदन के लिए बनाई जा रही प्रक्रिया सहिता के संदर्व में उचिस्तर ये मन्थन भी हुआ कवे की जान जाने पर बर्ट फ्लू की बढ़ी संभावना कोरोना के माहौल के बीच बर्ट फ्लू ने सब की परिशानी बढ़ा दी है हाला कि अब तक बर्ट फ्लू के मामलों की पुष्टी बिहार में खबर लिखे जाने तक नहीं हुई थी जिसके बाद लोगों की बीच डर साफ तोर पर देखने को मिल रहा है जदियू ने यूपी चुनाव लड़ने का किया ऐलान जदियू अब बिहार के साथ साथ अन्य राजियों में भी विस्तार की तैयारी कर रही है यही कारण है कि जदियू नियाब उतर प्रदेश में भी किस्मत आजमाने का फैस्वा लिया है जिसके तहर जन्ता दल यूनाइटेड ने भी 2022 के उतर प्रदेश विधानसभा चुनाव में ताल ठोकने का ऐलान कर दिया है हाला कि अभी तक इस बात पर सहमती नहीं बनी है कि बिहार में भारतियर जन्ता पार्टी के सरयोगी जन्ता दल यूनाइटेड उतर प्रदेश में भाजपा के साथ गटबंदन कर चुनावी मैदान में उतरेगी या नहीं चली गई है पिश्य साल अगस्त महीने में नगर निगम के स्थाई समीती ने पटना में प्रदूशन के बढ़ रह स्तर को देखते वे साइकल योजना को मनजूरी दे दी थी जो छे महीने बीट जाने के बाद भी धरातल पर नहीं उतर पाई है यह योजना सरकारी विभागोस में मनजूरी पूरा होने का चक्कर लगा रहे है आपको बता दे साल 2020 पतना की स्वच्छता रैंकिंग 10 लाग से अधिक आबादी वाले शेहर में 47 वे नंबर पर थी साथी एक महीने पहले तक राजधानी की आबो हवा देश के सबसे अधिक प्रदूशिट शेहरों में शीर्श पर थी करीब एक महीने पहले पतना का एर कॉलिटी इंडेक्स 479 तक पहुँच चुगा था भारत के इतिहास में आज की तारीख क्यी कारणों से एहमानी जाती है राश्रुपिता महात्मा गान्धी ने हिंदू-मुस्लिम एक्ता बनाय रखने के लिए 1948 में आमरन अंचन शुरू किया था नवादा जिले के संग्रहाले में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास पुरे बिहार में पटना के बाद यह दूसरा बड़ा संग्रहाले के रूप में इंगित है जो कि नवादा शेहर के नवादा चौक के पास थे थे यह साल 1973 इसा में नवादा के प्रथम जुला अधिकारी नरेंद्र पाल सिंग के प्रयासों से अस्तित में आया इस संग्रहाले में जुले के विभिनर्शेत्रों के एतिहासिक दुड़लब प्रतिमाय सुरक्षित रखी गई है यहां भगवान बुद्ध की कई मुद्राय वाली प्रतिमा से लेकर भगवान विष्णू, मंजू, श्री, गनेश आधी की प्रतिमाय है पालकाल से लेकर आधुनिक काल की कई देवी देवताओं की प्रतिमा के अलावा यहां उस जमाने की कलाकृतियां भी रखी गई है बिहार क्याडर के 43 IPS अफसरों ने ही अब तक दिया है संपत्ती का ब्योरा बिहार सरकार ने सभी IPS अधिकारियों को अपनी अचल संपत्ती का विवरन देने का निड़न लिया है 31 जनवरी तक सभी अधिकारियों को संपत्ती का विवरन दे देना है जुसके बाद अब तक क्याडर के 43 अधिकारियों ने संपत्ती का ब्योरा दे दिया है ग्रेवभाग के सचिव के सेंथिल कुमार ने इस संबंध में DGP को पत्र जारी कर दिया है पत्र में कहा गया है कि बिहार कैडर के 43 अधिकारियों ने संपत्ति का ब्योरा दे दिया है बाकी जिन अधिकारियों ने अभी तक संपत्ति का ब्योरा नहीं दिया है उन्हें समय सीमा में जमा करने का निरदेश सौप दिया गया है जिसकी पूरी सूच नागरेवभा की तरफ से जारी कर दी गई है बिहार पुलिस को स्पेशल ट्रेनिंग देंगे सेना और CBI के रिटाइड अधिकारी अफसर सहायक निरीक्षक से लेकर इंस्पेक्टर रैंक तक के पदाधिकारी को नई तकनीक और नई कानून से जुड़ा प्रसिक्षन दिया जाएगा इसके लिए CBI के रिटाइट अधिकारी, पुलिस अकैडमी के अनुभवी पदाधिकारी, पारा मिलिटरी, फोर्स और सेना के रिटाइट कर्मचारियों की मदद लेने की योजना के साथ काम कर रहे हैं इसी महीने महिला सुरक्षा और भूमी विवाद के मामलों को लेकर भी विशेश ट्रेनिंग दी जाएगी 28 जन्वरी को एन इंस्टिट्यूट में भूमी विवाद का प्रसिक्षन शुरू होने वाला है कॉंग्रिस पार्टी कार्याले में हुए हाथापाई पर भक्त चरंदास ने दिया बयान कॉंग्रिस के बिहार प्रभारी भक्त चरंदास इन दिनों पटना दोरे पर है जहां वो जमीनी स्तर पर पार्टी को मजबूत करने की जुगत में जुट गया है इसी क्रम में वो लगातार बैठक का संबोधर भी कर रहे है इसी क्रम में कुछ दुनों पहले आयोजित बैठक में जम कर हंगामे की खबर भी सामने आई थी जिसके बाद अब खुद भक्त चरंदास ने भी अपना बयान जारी किया है जिसके तहत रुआने कहा है कि बिहार में दो तीन दशक से अलगत रहे की राजनीती देखने को मिल रही है हमारी पाटी बिहार में निश्चित तोर पर कमजोर परिस्तिती में है उसे अब बहतर बना रहा है इस कमजोरी को दूर करना चाहते हैं पार्टी में कुछ लोगों में रोश है जगदानन सिंग के बयान के बाद भाजपा महिला कारे करताओं ने भेज़ी चूड़ी राज़त के प्रदेश अध्यक्स जगदानन सिंग का बयान उनके खिलाफी भाड़ी पर ता नजरा रहा है दरसल राज़त के प्रदेश अध्यक्स जगदानन सिंग ने भाजपा के बिहार प्रभारी भुपेंदर यादव और जदिवसांसत ललन सिंग को लेकर कहा था कि वो इन लोगों के बयान पर ध्यान नहीं देते हैं उन्होंने कहा था कि आप ही बता दो हर भॉकने वालों को जवाब देना जरूरी है क्या जिसके बाद ही महिला भाजपा कारेकरताओं का रोश देखने को मिल रहा है बीते दिन महिला कारेकरताओं उने प्रतिक्रिया जाहिर करते हुए उनके फोटो पर बिन्दी चिपका कर और चूड़ी भेट करके विरोध प्रदर्शन किया है महिला कारेकरताओं उनके इस बयान को अमरियादित बताया है बिहार में DNA जांच की बढ़ेगी रफतार बिहार में DNA जांच की रफतार बढ़ने वाली है Forensic Science Laboratory में DNA जांच की दूसरी यूनिट लगाने की तैयारी शुरू कर दी गई है अब राधनुसंदान विभाग ने राजुसरकार को DNA जांच की नई यूनिट लगाने का प्रस्ताव भेज दिया है जिसके बाद इस बात की उमीद जताई जा रही है कि जल्दी इसकी मंजूरी मिल सकती है बिहार में DNA जांच के लिए साल 2012 में पतना स्थित FSL में एक मशीन लगाई गई है और वैग्यानिकों को बहाल किया गया है इसके अगले साल यानिकी 2013 में जांच शुरू हुई है हर मशीन की छमता तै रहती है बिहार के इन 20 जिलों के 40 विधान सभा छेत्रों में होगा एंड लाइन सर्वे बिहार विधान सभा चुनाव का समापन हो गया है सभी चुला निर्वाचुन अधिकारियों को सर्वे टीम का सहियो करने और उन्हें जरूरी संसाधन उपलब्ध कराने का निर्देश भी उन्होंने दिया है उन्होंने कहा है कि इस सर्वे के तहत विधान सभा चुनाव में मतदाताओं नौलेज आटीट्यूड और प्राक्टिस यानी जानकारी दृष्टिकोण और आदत की जानकारी ली जाएगी राश्ट्रपती और प्रधानमंत्री मोदी को भेजा जाएगा भागलपूर का कतर्णी चूड़ा मकर सक्रांती आने में बस कुछ ही समय बचे हैं हाला कि अब मकर सक्रांती को लेकर बाजारों में भी रौनक देखने को मिल रही है में मकर सक्रांती के शुभवसर पर इस बार भागलपूर के कतर्णी चूड़े की चर्चा काफी सुनने को मिली है जो कि अब और ज्यादा खास होने वारी है क्योंकि अब भागलपुर के कतरणी चूड़े को रास्टरपती और प्रधानमंत्री मोदी को भीजे जाने की तैयारी की जा रही है इसको लेकर 200 पाकट तैयार करने का काम किया जा रहा है आपकी जानकारे के लिए आपको बता दे जिन कुछ खास विशुशिताओं के कारन भागलपुर या अंग प्रदेश की पहचान देश विदेश में है उसमें कतरनी चावल और चूड़ा खास है 9 साल के बाद बिहार के इस इलाके में दिखी ट्रेन लगभग 9 साल के लंबे इंतजार के बाद सुपल वासियों को ट्रेन की सौगात मिली है जिले के प्रताप गंज से देश के भिन भिन हिस्सों में रेल मार्क से सफर करने की हसरत लिए बैठे लोगों में सोमवार की दो पहर ट्राइल इंजन के पहुचते ही खुशी की लहर देखने को मिली 9 साल पहले 2012 के बाद प्रताप गंज रेलवे स्टेशन पर बड़ी रेल लाइन का पहला ट्राइल इंजन पहुचा यह देखकर वहां मौजूदा लोगों ने कहा कि लगभग दशक भर बाद ट्रेनों के चलने की आस जागी है जनता दरवार में पैक्स का कारनामा सुन उपमुखिमंत्री हुए अचमभित धान खरीद में बेकार सावित हुए गोपाल गंज जिला के चौराओ पैक्स का एक नया कारनामा उपमुखिमंत्री के सामने आया है जिसको सुनने के बाद उपमुखिमंत्री तारकिशोर प्रसाद खुद भी अचमभित नजर आये इतना ही नहीं इस मामले को सुनते ही उन्होंने जाज तक क्या देश्टी दिये गोपाल गंज जिले के चौराओ पैक्स में हुई धान्दली की शिकायत लेकर एक शक्स पटना पहुँचा था उपमुखिमंत्री के जनता दर्बार में पहुँच शिकायत करता भीम कुमार ने बताया कि चौराओ पैक्स में किसानों से यह कैकर पैसा जमा कराये गया है कि जब जरूरत होगी तब पैसा निकाल सकते हैं क्रिशी कानून पर सुप्रीम कोट ने लगाई रोग केंदर सरकार को बीते दिन कराला जटका लगा है केंदर सरकार की तरफ से प्रस्तावित क्रिशी कानून को लेकर सुप्रीम कोट ने एहम फैसा लिया है जिसके तहत कोट ने बिल पर अगले आदेश तक के लिए रोक लगा दिया है इसके साथ ही सुप्रीम कोट ने किसानों से बाचीत करने के लिए एक सदस्य टीम का गठन किया है आपको बता दे उचितम नयायाले ने मंगलवार को कहा कि कोई ताकत उसे नए क्रिशी कानून पर जारी गतिरोत को समाप्त करने के लिए समीती का गठन करने से नहीं रोक सकती था उसे समास्या का समाधान करने के लिए कानून को निलंबित करने का अधिकार है उसने किसानों के प्रदर्शन पर कहा कि हम जनता के जीवन और संपत्ति की रक्षा को लेकर चिंतित है MS Dhoni की वेब सिरीज को लेकर पत्नी साक्षी ने दिया हिंट MS Dhoni अब मैदान के बाद वेब सिरीज के जरिये धहमाल मचाने वाले हैं प्रेडक्शन हाउस एक वेब सीरीज पर काम कर रहा है हाला कि यह वेब सीरीज कब रिलीज होगी इसकी कोई आथिकारिक पुष्टी नहीं हुई है लेकिन हाली में साक्षी धोनी ने अपने इंस्टाग्राम पर एक तस्वीर शेर की थी जिसको देखकर यह अंदाजा लगाय जा रहा है कि दर्शको को यह जल्धी देखने को मिलने वाली है कर्मनाशा नदी पर बने स्टील ब्रिच से शुरू हुआ वाहनों का परचालन हो रहा था लेकिन अभी कालीकरण गाम नहीं किया गया है जिसके बाद एक बार फिर से स्टील ब्रिच से वाहनों का परिचालन जारी हो गया है आपको बता दे कि एक हफटे में स्टील ब्रिच की भी मरमत का काम चल रहा था मरमत का काम हो जाने के बाद वाहनों का परिचालन शिरू कर दिया गया है कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आपमें से बहुत सारी यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत बहुत धनिवाद आपमें से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है दिव्यांशु कुमारी, श्वेता रॉय, प वर्सा में क्या भाब की कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहें हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे तो चलिए बढ़ते आज के सवाल के और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है आपके अनुसार बीते दिन सुप्रीम कोड की तरफ से अगले आदेश तक रिशी कानुन को निरस्त करने का फैसला इसके साथ ही चार सदसीय कमीटी के गठन का फैसला सही है या नहीं अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही अगर आपे वीडियो हमारा यूट्यूब पर देख रहे तो मारे चैनल को सब्स्राइब करें और बलाइक को अंदवाना ना भूले और अगर आपे वीडियो हमारा फेस्बुक पर द जादर जादर शेयर करें धन्यवाद